Welcome to my channel fun foods with Kusum. Hi foodies, कैसे हैं आप सब लोग? तो चलिए आज मैं फिर से आप सभी के लिए microwave से रिलेटेड एक और रेसिपी लेके आई हूँ। और ये जो रेसिपी है ये है चिकन सूप। जितना हेल्दी ये सूप होता है हमारे लिए विंटर में, उतना ही आसान है इस रेसिपी को बनाना। बहुत सारे टिप्स एंड ट्रिक्स दूंगी और मिनटों में बना के हम इस रेसिपी को तैयार करेंगे। तो चलिए फिर देखते हैं कि ये हेल्दी सी रेसिपी किस तरीके से बनाई जाती है। और अगर आपको मेरी ये रेसिपी अच्छी लगती है तो मेरी रेसिपी को लाइक, शेयर और मेरे चैनल को SUBSCRIBE करना बिल्कुल मत भूलिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं हम यहाँ पर सूप बनाना। और सूप बनाने के लिए सबसे पहले हमें स्टॉक रेडी करना है chicken का। उसके लिए देखिए हमें इस तरीके का गहरा बाउल लेना है, माइक्रो सेफ बॉल लेना है, आपको ध्यान रखिएगा। अगर प्लास्टिक का है तो आप वो भी इस्तेमाल कर सकते हैं, होना microwave सेफ ही चाहिए। तो बस इस तरीके से गहरा बाउल लेके और आपको इसके अंदर chicken डालना है। मैं देखिए सूप आपको कितना बनाना है क्वांटिटी में, उसके हिसाब से आपको chicken लेना है। तो यहाँ पर मैंने बोनलेस chicken लिया है 300 ग्राम और अच्छे से आप इसे धो लीजिए, अच्छे से क्लीन कर लीजिए और आपको microwave बॉल में इस तरीके से डाल लेना है। अब देखिए इसमें मैं डाल रही हूँ खड़े मसाले। तो यहाँ पर तेज पत्ता डाल रही हूँ, एक बड़ी इलायची डाल रही हूँ मैं, ठीक है। उसके अलावा आप अपने हिसाब से और भी चीज़ें डाल सकते हैं। और अब हम इसमें पानी डालेंगे। तो आप देखिए दो गिलास में यहाँ पर पानी डालूंगी, ठीक है। जैसे कि मैंने बोला है कि क्वांटिटी पे डिपेंड करेगा सूप में आपको पानी कितना डालना है। अब हमें microwave में डाल देना है बाउल और डोर हमें यहाँ पर बंद करना है, लेकिन बाउल को पहले हम कवर करेंगे किसी भी microwave से प्लेट या फिर लिड से। अब हाई पावर जो भी microwave का है उसमें आपको 10 मिनट का टाइम लगाना है और 10 मिनट में देखिए अच्छे से जो है हमारा यहाँ पर chicken बॉईल हो जाएगा, अच्छे से पक भी जाएगा, स्टॉक हमारा रेडी हो जाएगा। सूप बनाने के लिए ये प्रोसेस बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो बस इस तरीके से 10 मिनट पूरे हो जाएंगे जब, तो ये देखिए आप देख सकते हैं कि यहाँ पर स्टॉक हमारा रेडी है, chicken भी हमारा अच्छे से ये देखिए गल चुका है बहुत अच्छे से। आप देखिए स्टॉक को हम छान लेंगे, सेपरेट कर लेंगे और chicken को हम एक साइड रख देंगे। तो इस तरीके से ये देखिए स्टॉक हमारा यहाँ पर निकल चुका है। तो आप मान के चलिए देखिए दो गिलास मैंने पानी डाला था तो डेढ़ गिलास के करीब हमारे पास स्टॉक है अभी यहाँ पर, ठीक है। अब हम डालेंगे यहाँ पर आधी चम्मच बटर और उसमें डालेंगे हम प्याज एक बारीक कटी हुई, ठीक है। इसे हमें भूनना है। तो इसमें हमें ऐड करना है अदरक और लहसुन का पेस्ट। चाहे तो आप दरदरा कूट के डाल दीजिए या इस तरीके से पेस्ट बना के अच्छे से मिक्स करिए। दो मिनट के लिए देखिए अच्छे से सौटे करना है। तो इस तरीके से देखिए बाउल को डाल देंगे microwave में। हाई पावर में यहाँ पर हमें लगाना है दो मिनट का टाइम। अच्छे से जो है हमारा प्याज भुन के तैयार हो जाएगा। जितनी देर में हमारा प्याज भुन के रेडी होता है उतनी देर में देखिए हम इस तरीके से जो हमने chicken बॉईल किया था उसे सेपरेट कर लेंगे, मतलब टुकड़ों में तोड़ लेंगे, क्योंकि अच्छे से बॉईल हो चुका है दस मिनट में। तो आप देख सकते हैं, देखिए अच्छे से सॉफ्ट हो गया है और आपको इस तरीके से निकाल लेना है पूरा chicken. और देखिए ऑयल आप बिल्कुल इस्तेमाल नहीं करेंगे बहुत ज़्यादा, क्योंकि chicken का खुद का तेल होता है। तो अगर आपने इसमें ज़रूरत से ज़्यादा तेल डाला तो बहुत ही ज़्यादा देखिए ऑयली ऑयली हो जाएगा सूप। तो आपने देखा होगा मैंने केवल यहाँ पर आधा चम्मच बटर डाला, वो भी केवल प्याज भूनने के लिए। तो बस इस तरीके से ये देखिए प्याज हमारे अच्छे से भुन चुके हैं, लहसुन अदरक भी भुन चुका है। अब हमने जो स्टॉक यहाँ पर रेडी करके रखा था उसे हम डाल देंगे बाउल के अंदर। और यहाँ पर मैं गाजर डाल रही हूँ, ये देखिए आधी कटी हुई सब्जियाँ और भी आपके पास तो डाल सकते हैं। यहाँ पर स्वाद के अनुसार नमक, काली मिर्च आधी छोटी चम्मच, एक चम्मच मैंने यहाँ पर सोया सॉस डाला है, एक चम्मच ही मैं यहाँ पर टमाटो सॉस डाल रही हूँ। बस इतनी ही चीज़ें हमें इसमें मसालों में और सॉसेज में ऐड करना है। अब यहाँ पर मैंने दो चम्मच कॉर्नफ्लोर लिया है, इसमें हम पानी ऐड करेंगे और इस तरीके से अच्छे से मिक्स करेंगे और ऐड कर देंगे सूप के साथ। देखिए ये जो है हमारे सूप की थिकनेस बढ़ाएगा। अगर आप नहीं डालना चाहते हैं, अवॉइड करना चाहते हैं तो आप इसे अवॉइड भी कर सकते हैं। उसके बाद जो हमने यहाँ पर chicken बॉईल करके रखा था और इस तरीके से हमने अलग-अलग सेपरेट कर दिया था, उसको हम ऐड कर देंगे। सूप हमारा रेडी है पकने के लिए। अच्छे से मिक्स करने के बाद अब हमें बाउल को डालना है microwave में और इस तरीके से डाल दीजिए। फिर आपका जो भी हाई पावर है, हाई वॉट है अपने microwave का, उसे सेलेक्ट करना है। और उसके बाद देखिए यहाँ पर केवल चार मिनट का टाइम लगाना है। सूप हमारा चार मिनट में बनके तैयार हो जाएगा। लेकिन देखिए बीच में आपको एक या दो बार चलाना है, क्योंकि हमने इसमें कॉर्नफ्लावर डाला है तो कॉर्नफ्लावर बेस में लग जाता है। तो एक से दो बार आप इस तरीके से मिक्स करिए और उसके बाद केवल चार मिनट का ही टाइम लेगा सूप, अच्छे से बॉयल हो जाएगा। क्योंकि स्टॉक हमारा पहले से रेडी था, एक्स्ट्रा जो हमने इंग्रेडिएंट्स डाले थे उन्हें पकाना है। जैसे ही चार मिनट पूरे हो जाएंगे सूप हमें बाहर निकालना है। और मैं अब आपको दिखाती हूँ, ये देखिए, देख सकते हैं आप कितना बढ़िया हमारा सूप बना है, बढ़िया थिकनेस आई है। दो चम्मच से ज़्यादा आप कॉर्नफ्लोर नहीं डालेंगे। बहुत सारे मसाले देखिए सूप में बिल्कुल भी नहीं जाते हैं। तो बस अब हम इसमें डाल देंगे हरा धनिया ढेर सारा, और अगर आपके पास ग्रीन अनियन है तो आप वो भी डाल सकते हैं, टेस्ट और अच्छा आ जाएगा। और ये देखिए गर्मा गर्म बहुत ही हेल्दी सूप हमारा बनके तैयार हो गया। विंटर में इसे ज़रूर बनाइएगा, बहुत ही हेल्दी है। और इस तरीके से बनाएंगे तो chicken के सारे बेनिफिट्स आपको मिलेंगे। अगर आपको chicken से रिलेटेड और भी रेसिपीज़ देखनी है तो मुझे कमेंट्स बॉक्स में ज़रूर लिखिएगा। गर्मा गर्म सूप बनाइए, एंजॉय करिए और उसके बाद अपने फीडबैक मुझे ज़रूर दीजिएगा। अगर आपको मेरी ये रेसिपी अच्छी लगती है तो मेरी रेसिपी को लाइक, शेयर और मेरे चैनल को SUBSCRIBE करना बिल्कुल मत भूलिएगा। और बगल में जो घंटी है उसे प्रेस करके ऑल ज़रूर कर दीजिए ताकि आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन आप सभी को मिलती रहे। और कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा कि आपको मेरी ये रेसिपी कैसी लगी। तब तक अपना बहुत ध्यान रखिएगा। मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में।